अब बीस पर देखलो आवाज आड़ी ने आड़ी है समस्कार दोस्तों लाइव आचुके हैं और कंफर्म करने के लिए आप मुझे आडियो वीडियो क्लियर है नहीं एक बार कमेंट करके बता दे तो फिर आप मागे प्रस्वीर करते हैं होमबक कर रहे हो नहीं कर रहे हो यह बता दो भाई और कितने कितने कोशन तक कर लिये हैं वो भी मुझे कमेंट करके बता दो अब सबको बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगो के बेहत प्यार की वेसे अब हमरे सब्सक्राइबर पांस यार क्रॉस कर चुके हैं और बहुत जल्दी हमने ये मुकाम हसिल कर लिया चैनल तो हमने बहुत पहले बना लिया था परंतु उसको एक्टिव हमने इसी साल किया है एक्टिव से मतलब है कि वीडियो अपलोड करना लाइव लेक्चर्स लेना बगरे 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 लाइव हो गया मणम मेरे क्यों नहीं है राइसमें लाइव वहां से देखो एडिट करो टैमिंग को सही टैमिंग हाँ चलो आप चला है कोई हाँ हाँ वीडियो अपलोड करना लाइव लेक्चर्स लेना बगरे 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 चलो आप लोग कह रहे हैं आउडियो वीडियो क्लियर है बहुत अच्छी बात है और रुचिर हमों कॉंग्रेट्स करने मेरे भाई इसके लिए धन्यवाद और वैसे भी धन्यवाद क्योंकि आप लोग की भाईा मनेश्वाम में तुम ड्राटोंगा नहीं लाइव तो नहीं करोगे तो लेकिन जो result आयागा ना भई exam का वो तुम्हाँ को डाटेगा वो तुम्हार पर हसेगा कि चलो भई बड़े थे ना हूंबग नहीं करने वाले होशार बनने वाले वैसे तो मैं मालूम पड़ेगा कहां तक कर लिया है होंबग क्योंकि इस वीडियो की एहमियत था तभी है जब आप इसके सारे के सारे questions जिस तरीके से मैं अब आपको समझा रहा हूँ approach करने के लिए उस तरह से approach करोगे तो otherwise पढ़ा नहीं पढ़ा सब अपने लिए बेकार है अब बाइ गुड़ी इवनिंग नमस्ते हो चुका अभी तक आपके reply नहीं आ रहे हैं कि आपने कहां तक umba कर लिया है इसी बात तो मैं वेट कर रहा हूँ फिर मागे बढ़ूँगा जो चेर परहार बोल रहे है complete मनीश शर्मा ने sorry बोल दिया इसका मतलब हूंबग नहीं करा है अब की बातों में नजर आ गया था मनीश हूंबग नहीं करा जो आपने जिन्होंने भी अब तक वीडियो लाइक नहीं करा हूँ वीडियो को जरूर से लाइक कर दे यह सर पर कुछ सवाल सर पहले की तरह concept से करने पर पता चलता है कि ऐसे short में करते ज्यादा मैं समझनी पर आपके बाद 410 शायद राजेश आप ऐसा कुछ कहना चाहरे हो कि कुछ सवाल आपको या तो लेंदी ही हैं अभी भी concept से करने पड़ रहे हैं या concept से करने के बाद समझ में आता शॉट रिक कैसे इस्वाल करनी परती है तो इस सब चीजे प्रेक्टिस से आ जाती है और ऐसा नहीं होता कि हो सकता है को ऐसा कोशन जो आपने पहले शॉट ट्रिक से कर रखाओ वो भी अगली बार आप दुबारा सेम कोशन वही कोशन दस दिन बाद इसी शीट में से करो तो वह सकता है वाप इस लेंदी प्रॉसस से कर तो चलो बई एक विमार निर्जाय समय से तीस मिंट बाद रहा ना हुआ अधी घंटे का अंतर हो गया पंदरा सो किलोमेटर दूर जाना है अपने को बतानी है उसकी एक्चुल स्पीड देखो फर्स्ट आफ वाल क्या है डिविजिबिलिटी है ना राज की बात काम करती है बई मैं एक ऐसी स्पीड लूँ सबसे पहले में सास्तो पचास को चनाओ करो कर मुझे आप्शन से करन नहीं है तो तो भीयव 15 सु किलोमेटर अगर सास्तो पचास जागा दो घंटे और सास्तो पचास में राइसो जोड़ गूत ओ एक हजार तो तो खोना बिलकु सास्तों पाइसा पहले क्यों नहीं उठाया क्योंकि इनका भाग पंदरा सू में नहीं जाता है ठीक है चल को चल 6 में अगर मैं 5 जोड़ू 11 आएगा तो 11 से डिविजिबल नहीं है 7 से डिविजिबल है 7 में अगर 5 जोड़ू तो 12 आएगा 12 से भी डिविजिबल है तो 7 से जाओंगा तो 12 गंटे 12 से जाओंगा तो 7 गंटे 5 गंटे गंटे गंटर आगया और यही मेरा आंसर है Next question 45 की स्पीड से चलता है तो 25 मिनिट देरी से पहुंचता है 50 की स्पीड से चाता है तो केवल 9 मिनिट देरी से पहुंचता है सही समय अपने को बताना है ये सही समय आप कुछ भी कर लो इसमें तो आपको लिखकर के ही करना पड़ेगा है परंतु जो मैंने कर आपको अप्रोच बताई कि डॉट्स आप मत लिखो वही एक बार तो 45 की स्पीड है और एक बार 50 की स्पीड है तो 50 तो लिख दो और जो 5 है वो इसको 9 से काटके लिख दो देखो 25 मिनिट देरी से और 9 मिनिट देरी से मतलब को मिला के अंतर हुआ 16 मिनिट का तो यह 16 बटा 6 लिख देते हैं करेंगे 25 मिनिट माइनस कर देंगे तो यह जो भी आंसर आएगा इसको 60 से गुना कर देते हैं यह हो जाएगा आपको distance निकालने ही पड़ेगी second step में time निकालके फिर माइनस भी करना पड़ेगा तो माइनस करने वाले को भी अगर step मानूं तो तीन step हो गए आयूश बोल रहे हैं डाइसो तक करें हैं मनीश शर्मा बोल रहे हैं 31 हुलाई तक वेट करें वही और कोई चारा सरकार ने नहीं दिया है अलाकि हम कोड जरूर जाएंगे सरकार के अगेंस्ट डिंपे सेन ने 390 कर लिए वेरीकूट अक्षे दगदी ने 400 कर लिए बहुत बढ़िया जिन लोगों ने 390-400 कर लिए उनको मजा आ जाएग अब क्यार वाह वाई complete चल अगें option से करने वाला question 3 है किलोमेटर की उड़ा बरी जाती है और दीमा हो जाता है जिसके करण एक घंटा ज्यादा लगता है तो भी 100 की speed का अंतर आना चीह है और एक घंटे का अंतर आना चीह है तो देखो 5 घंटा तो वास्तविक समय अगर मैं 5 घंटा मानू 5 से भाग दो तो 600 speed होगी एक घंटा बढ़ गया 6 से भाग द जोड़ुघा तो साथ से डिवाइड नहीं होता है एक घंटा जोड़ूगा चार से भी दिवेड़ होता है पास से भी डिवेड होता है चार से साड़े 700 आएकाऊ पास से चेस्वा आेका सार ने атьान सार और यह सब बलत है हमान कि अपन कोशन सौन करते हैं पहला ऑफ्षन जब option से सही जा रहा है तो अपन शौर है कि सही है मतलब भाई बिलकुल सही है प्रवीन बोल रेडवांस मैस करो रेलवे में ज्यादा आती है सर भाया धन्यवाद मुझे बताने के लिए प्रवीन और मैं आपको पहले भी बता चुक हूँ जब तक ही chapter खतम नहीं होंगे उस पर नहीं जाएंगे हम ऐसी बेवकूफ ही नहीं करते है कि कहीं से भी कुछ भी chapter उठाके पढ़ा दिया और घास कार दी ऐसा काम LG glasses पर तो नहीं होता है भई पी से क्यों तक की नियर दूरी 10 की speed बढ़ा दी देखो pots और dots में distance बताने वाला question है इसमें दो step में दोनों बार pots और dots लिखा जाएगा तो देखो एक बार speed कितनी है भईया x है अगली बार बढ़के x plus 10 हो गई दोनों का अंतर 10 आएगा जो कि क और 45 में और कम समय लेती है मतलब 105 बटा 60 यह 105 बटा 60 तो भई यह x से x कट जाएगा यह 0 से 0 कैंतिल हो जाएगा और 15 से कटेगा 7 बार 15 से कटेगा 4 बार cross multiply करने तो 80 148 7 x की value आ जाएगी भईया कितनी है 60 x बढ़ाबर 60 आ गया तो वापे spots और dots में रख दो 60 इंटू 17 की ज से 10 कर जाएगा और एक गंटे-गंदर लिखने से मतलब नहीं है हमारा अंसर आ गया 420 किलोमेटर तो इस दो स्टेप वाले कोशन हमने पहले भी देखे थे अगर अभी वापे शीट में ऐसा कोई कोशन आता है तो अक्षे को बहुत मचा आ रहा है ऐसे ट्रिक से कोशन करने थे झाला है तो क्योंकि हमालो में दो स्टैप में होगा यह तो वीरे कोशन है इसमें तो यह 25 वे पहुषना चाहता है तो पंदरा की स्पीड बारा बज़ए पोंचता है तो दया को एक बार स्पीड 15 की है मैंहें बाई अब अगर मैं 10 बजे पहुँचना चाहता हूं तो 15 की स्पीट है ना इसका मतलब हुआ मैं 4 गंटे में पहुचता हूं ठीक है दस में 4 माना स्कूर तो 6 बजे में चला अब मुझे 9 बजे पहुचना तो 3 गंटे में कोशिश करते हैं, एक बार स्पीड 15 थी, एक बार स्पीड 10 थी, 15 इंटू 10 लिखा, नीचे 5 से सीधा को काटा 3 बार, और 2 घंटे गंतर है, दो घंटे गंतर है, हाँ, बिल्कुल ते को 10 बजे और 12 बजे, तो डिस्टेंस हाट है कि इस क्या कि कुछ नहीं लिखना भाई, अब 15 की स्पीड से जाता है, साथ, मतलब 4 घंटे में पहुचता है, आपको 9 बजे पहुचना है, मतलब 3 घंटे में पहुचना है, 3 घंटे में साथ चलना है, तो स्पीड होनी चीए, 20 किलोमेटर प्रसी घंटा, ठीक है भाई? चलो, और किसी के कमेंट नहीं आए है, कुछ लोग बिलकुल डार्क होस, कुछ लोग बिलकुल डार्क होस बनके बैठे हो है, डार्क होस, han lag hårds का मतलब समस्ती हो dark horse idium होती है इसका मतलब होता है छुपा रुस्तम चलो वापे एक वर हमारे सामने ऐसा ही कोशन है 6 fijje पहुंचता है 15 की स्पीट 5 Kan busäng 18 की स्पीड ये 15 लिख अठार नहीं लिखेंगे । Tax 3 से Kaat की सीधा यानि बारा बजे चले होंगे अब आप चार बजे पहुंचना चाते हो भाया तो बारा से चार चार घंटे होए तो अपने स्पीड आजाएगी 45 बटा दो या फिर 25 किलो मीटर प्रती घंटा तो डिस्टेंस सक निकाल लो उसके आगे इसको मन में करने की कोशिश करो इजी इजी डिविसिबिलिटी जाती है फटा फट से कर भी सकते है चलो कौन से कोशन आया भाया अच्छा सेम डिरेक्शन अपोसित डिरेक्शन दो रिल गडियों अले इसमें हम डियाग्राम बनाके हमने समद्द एक मालगड़ी एक बज़े चलती है अठारा दूसरी तीन बज़े चलती है नौ बज़े मिलती है तो थेको अठारा चलेगी आठ घंटे क्योंकि नौ बज़े मिल रही है और 32 चली तो X की स्पीड से 6 गंटे चली होगी X अपना अंसर आजाएगा X बराबर 24 यानि 24 ठीक है सब तो उसकी स्पीड होगए 24 फिलोमेटर परजी गंटा तो इसमें जितने तरह की कोशन होते है सेम डिरेक्शन जा रही है तो एक ही समय चलके एक ही समय पॉस्टी तो अलगलग समय पॉस्टी तो पॉट्स और डॉट्स लगा देता है और बहुत सारी स्खीम अपने पास में नकालने के लिए ठीक है भाई सब चलो आगे बढ़ते है एक मोटर साइकल चलाग 30 की स्पीड से जाता है और आदे घंटे पे 30 मिन में कितना चलेगा बई 30 मिन में 15 किल में चलेगा कर अबने ABC वाले कोशन करे थे न इसको हम पार्टिशन में कंवेर्ट कर लेते हैं कि कौन सा मारे काम का अपने ठान लिया कि हाँ भय आप मन में करो गे तो फिर आप सरे के सरे कोशन मन में कर लोगे राम और अली अपने वाइक से चलते हैं राम 6पे 60 शाट की स्पीड से जाता है और अली 10 बजे जाता है कितने की स्पीड से 90 की स्पीड से अपने को दूरी बता नहीं है तो फिरड़ olması तो मालूम निया भईया, 60 गुणा 90 बटा 30, 30 से राट इसको काड़ दिया, और कितने घंटे का अंतर है, 4 घंटे का अंतर है, 4 तिया 12, 12 चंग, 72, 720, तो अब previous question देखूं, तो मुझे time बताना था, तो मैंने relative speed काम ले ली, next question देखूं, तो मुझे क्या करना था भाई, मुझ तो दोस्त क्योंकि practice singular है, इसलिए उसके दवर्ब में S या फिर ES लगेगा, बबंदर बोल रहे है, 24, ये 24 क्या बोल रहे हूँ, नहीं समझ पा रहा हूँ भाई, कोई बात नहीं, रवी और अजय, रवी और अजय थे, 60 किलो मेटर दूरी चलते हैं, और रवी की चाल, अज अजय की चाल से 4 किलो मेटर प्रती घंटा कम है, बी पर पहुंचने के बाद, तो इसकी स्पीड कम है, तो अजय तो वापिस मुड भी जाता है, और 12 किलो मेटर पहले मिलता है किसको रवी को, तो कुल मिला करके मैं रवी की स्पीड को R मानने वाना हूँ, तो देखो रवी चला है 48, और अजय चला है 72, रवी की स्पीड मानी जाएगी R, तो इसकी हो जाएगी R प्लस 4, और दोनों का टाइम इस तरह की कोशन में बराबर होता है, 24 से काटेंगे, दो बार 24 से काटेंगे, तीन बाग, X बराबर, sorry, R बराबर जाएगा 8 किलो मेटर प्रती घंटा, ठ दिमाग में रखना पड़ेगा कि रवी जो चला है वो 48 चला है और अजय जो चला है वो 72 चला है, तो रवी को अगर 12 मानता हूँ, तो 48 बटा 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 चार होता है, 4 घंटे, और 4 जोडता हूँ, क्योंकि इसकी स्पीड 4 जाता है, तो 72 में 16 का भाग देने पर 4 न टेंडिशने के टाइम एक्वल होना चाहिए, ऑप्शन से भी कर सकते है, कई बटा ऑप्शन में क्या है, जल्द से तुक्का बैड जाता है, 3 बटा 2, 720, 720, अच्छा, एक्चुली क्या है, वो थोड़ा सा आज में को लग रहा है, तोड़ा सा मुझे लग रहा है कि दिफरे कि अच्छता की है, ए और बी, पी और क्यू की बीच इनकी दूरी 21 किलो मेटर है, 3 और 4 की स्पीड से चलते हैं, बी क्यू पर पहुंच का तुरंट अच्छा, जैसा भी रवेज जेवला कोशन ता वैसा ही है, और आर पर इसको मिलता है, तो पी और आर की दूरी ग्यात पर किस की स्पीड जाता है, बी की स्पीड जाता है, तो कुल मिला करके क्या होगा, यह यू गया और यह यू गया, ठीक है, दोनों नो मिला करके तो 42 किलोमेटर कवर कर लिया न, 21 और 21, 42 हो गया, अब क्या चक्कर है, बही मुझे चाहिए A से R पर, तो P से R की दूरी चाहिए, तो इसको 3 और 4 की रेशियो में बाट दो, इसको मेशा इनको स्पीड की रेशियो में बाटना होता अपने को, समझ लो, concept मैं आपको इसका समझायता हूँ, ऐसा क्यों हो रहा है, क्योंकि देखो, previous question की अगर मैं बात करूँ, रवी और अजे वाले question की, तो देखो, दोनों म अब आप भी प्याव आप जाना चाते हो, हम दोनों एक ही काड़ी में चल रहे हैं, तो हमारी काड़ी 60 km ही चलेगी, लेकिन हम दोनों अलग अलग गाड़ी काड़ी और आपकी गाड़ी चलेगी, तो 60 और 60 कितना हो गया? 120 km, ठीक ऐसी ही इस question में चूट डबल हो गया, तो 12 को 3 और 4 पर बातना होता है, तो 12 को 3 और 4 हम बातेंगे, तो 1 गिनिट की वैलिव आएगी, 6 यह आएगा, 18 और 18 ही हमारे काम का है, क्योंकि यह तो 24 आएगा, अब जो कि 2 अस्थानों की बीच की दूरी ही 21 है, तो 24 तो हमारा आंसर कभी भी नहीं हो सकता, हमारा आंसर 18 ही ह होगा, ठीक है सब, यह हमारा आंसर कर देते हैं, 18 किलोमेटर प्रती घंटा, कोई डाउट हो इसमें तो पूछ लो, मैं आपके डाउट्स का वेट कर रहा हूँ, एक कोई भाई, डिसलाइक कर गया है, मैं बता दू, इस भाई ने करा है, बहुत बढ़िया, इनकी आईडी पी से शुरू होती है, जोनोंने डिसलाइक करा है, प्रती ह bीूppe टेले, बहुत बढ़िया,ेहुत कर रहा है, प्रत कमात में पो बहुते है, आपके ही answers का आपके ही replies का wait कर रहा हूं भाई मनीश न अपने को लाई थोड़ी करनी किसे नाम बता करके भाई अब लड़ने थोड़ी बैटें यहां पर pessimist yes यह बास सही गई रोचल ने चलो भाई कोई डाउट नहीं तो आगे बढ़ते हैं अगें देखो 27 किलोमेटर दूरी है क्या लिखा है भाई अच्छा पी से क्यू की दूरी 27 किलोमेटर है दो रेलगाडियां 24 और 18 की स्पीड से एक साथ पी और क्यू से चलती है देखो जो पी से चल रही है इसको लिखना पड़ रहा भाई मैंको है यह पी से क्यू की दूरी 27 किलोमेटर है दो रेलगाडियां पी तथा क्यू से चलती है ठीक है यह वाली 24 की स्पीड से चलती है यह वाली 18 की स्पीड से चलती है ठीक है और दोनों सेम डिरेक्शन चल र पर जा करके कहीं मिलती है, अपने को Q से R तक की दूरी बतानी है, ठीक है भाई, तो अब डिस्टेंस तो इनोंने सिम कवर करा है नहीं, खुल मिलाकर के बात यह है, कि 27 किलोमेटर जो डिस्टेंस है, और इनकी लेटेव स्पीड है, तो 27 बटा 6 गंटे लगेंगे, 27 बटा 6 ग मुझे P से R तक की दूरी चीव होती, तो दो चॉइस है, 81 में 27 जोड दूँगा, तो 1 जी रोट हो जागा, या फिर 24 को इसी 27 बटा 6 से गुणा करूँगा, 27 लेट देता हूँ, 6 से इसको डिरेक्ट्री का देता हूँ, चालबा कटेगा, 27 चोग 108, अला कि 108 option में नहीं है, तो अपने को खब्राने की जरूत ही नहीं है क्लियर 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 All clear sir easy है चेप्टर अब ठीक है No doubt No doubt No doubt क्लियर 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 चलो बहुत बढ़िया Next question 450 P और Q की दूरी 30 किलोमेटर दूर है P से Q की चलती है A की दिशा में यात्रा करती है Q से आगे R बिंदू पर मिलती है तो देखो भी यह 30 किलोमेटर दूरी है ठीक है Relative speed हुए 5 मतलब 6 गंटे में मिलेगी और इसकी speed 20 है तो 20 इंटू 6 कर दो 120 किलोमेटर ध्यान रखो ऐसे में मैंशे slow ओली train से ही दूरी माप नहीं होती है किस से slow ओली train से क्योंकि आप Q से माप रस ले slow ओली train लोगे P से माप ते तो fast ओली train लेते तो फ़र को fast ओली train कितनी है 25 है 25 चंग 150 होता क्योंकि इंके बीच में अलड़ी 30 किलोमेटर की दूरी है एक इससान दे चलना शुरू करती है पहली की speed 25 है जो constant रहती है दूसरी की speed 24 है जो कि आधा आधा किलोमेटर प्रती घंटा हर घंटे बाद बढ़ती है तो मुझे देखना है कि 24 से 25 आने में कितने घंट लेगी बढ़ी तो दो घंटे पीछे रही तो दो घंटे आगे बराबर होने में लगे और एक घंटा हो जो इकवल चलता है तो बताया था 2x प्लस वन हिसकी ट्रेक होती है तो टोटल हो गाए 5 घंटे पाँच घंटे में दोनों बराबर बराबर हो जाएगी या कह सकते हैं उसको पार कर लेगी कि बाद में इसकी स्पीड ज्यादा होगी नेक्स्ट ऐसा ही कोशन है और एक की स्पीड भाई 35 एक की स्पीड 30 है पर टेक मिनिट में एक किलो मिटर का स्पीड भढ रहा है तो देखो पाँच घंटे ही तो एक की वल्यू पाँच होगी टू एक्स प्लस बन हो जाएगा ग्यारा तो हमारा आंसर आगया ग्यारा घंटे नेक्स्ट कोशन ऐसा ही एक और कोशन है भाई ये तो बलकुर आसानी लग रहे हैं दस ये है, आठ ये है, दो बटा आदा करेंगे, तो एक्स की वल्यू चारा जाएगी ये एक्स की वल्यू चारा गई और टू एक्स प्लस बन होता है, नो घंटे तो मारा आउनसर आगया, नो घंटे और आगे बढ़ते हैं A और B के बीच की दूरी 330 किलोमेटर है A से B की और चलती है 60 की स्पीड से 1 घंटा और B से A की और चलती है 9 बजे 75 की स्पीड से तो देखो भगया 1 घंटा जब अगेली चलती है तो इस में से 330 में से किया है तो 230 बचा और इलेटिव स्पीड जो है 60 और 75 मिलके 135 से काटो तो 2 घंटे लगेंगे कितने घंटे के बाद 2 घंटे लगेंगे 9 बजे के बाद 9 बजे में 2 घंटे चोड़ दो 11 देखो अब मैं आपको को नेट रिक नहीं बता रहा हूँ सारे के सारे वही की वही स्टैप है बस अब इस वक्त आप स्टैप जो है मेंटली कर रहे हो ठीक है फिर एक पार समझा देता हूँ भाई यह 8 बजे लिखा है और यह 9 बजे लिखा है तो 1 घंटे तो यह लिगाड़ी अकिली चलेगी तो यह गंड़े में किता डिस्टैंस कवर कर लेगी 60 किलोमेटर पहले दूरी 330 सी अब कम होके 210 रह जाएगी तो यह होगे डिस्टैंस और यह होगे इनकी स्पीड इलेटिव 135 से काटा डराक्ट 2 घंटे आगए कितने बजे के बाद 9 घंटे 9 बजेगा इसमें आपके बाद में जो गाड़ी चलती है उसके अपने हमेशा टाइम अपना जोड़ते है जिस एप्रोश से आपन कोश्टन्स कर रहे है वेरी गूड वेरी गूड 2X प्लस 1 लिग दिया आपने रवी फिलहाल मेरे भाई पारी रिजनिंग के बारे में कुछ नहीं कह सकते है मैं रीजनिंग के बहुत सारे वीडियो रिकॉर्ड कर ली आप सब के लिए और मैं क्या करूँगा उसको हमारी एप्लिकेशन पर ढलूँगा एप्लिकेशन पर ढलना शुरू कर देंगे बस ठीक है भाई चलो आगे बढ़ते हैं 458 मैं रखो सबरे का फ़ल हमेशा मीठा होता है थोड़ा सा डिले इसलिए भी हो रहा है थोड़ा सा डिले इसलिए भी हो रहा है थोड़ा सा डिले इसलिए भी हो रहा है क्योंकि मैं सारे के सारे नोट्स अपडेट करो मैं बस काम तो कु कि उनसे भी भी नौकी लग रहे हैं, पर थोड़े से उनको और well furnish करना चाहरा हूँ, तो उसमें थोड़ा सा समय लग सकता भाई, इसलिए, इसलिए बस मैं wait कर रहा हूँ, ठीक है, चलो, A से एक रेलकाडी 7 बजे, B की तरफ चलती है, 50 की स्पीड से, 8 बजे, B की तरफ, B से इंटू 2, 120, तो भाई 15 और 12 का रेशय हो नहीं, 5 और 4 का रेशय हो गया, इनके distance का, A, C का और B, C का, वो mentally image बना ली, कि A इदरवाला है, और B इदरवाला है, मैं हमेशे क्या करता हूँ, जो भी sun पहले लिखा हो था question में, आप भी है सेकर, उसको हमेशे left पर माना करो, left मान देदे में, रामगर, लक्षमनगर, भरतपूर, तो फिर वो complicated होता है, फिट वड़ा बहुत लिखना पड़ता है, तो A से चलती ही, 11 बजे बिंदू B की और 36 की स्पीड से, और 1 बजे चलती है, B से A की और 44 की स्पीड से, दोनों कारे मिलने तक, 500 बरान में, किलोमेटर की दूरी तय करती है, दोनों कारे कितने समय पर एक दूसरे से मिलेगी, देखो भैसा, यह जारी है, 36 की स्पीड से, और अखिले चलेगी 2 घंटे तक, ठीक है, 36 दोनी होता, 72, 72 इसमें से मैनस कर दो तो आएगा 520, और 520 को मुझे दोनों की relative स्पीड से डिवाइड करना है, तो एक और साड़े च्छे होता है, साड़े साथ, साड़े साथ बुझे एक आड़ी आपस में मिलेगी, 463, अगेन ऐसा ही कोशन है, M और N के बीच में दूरी 569 किलो मीटर्स है, और 8 बजे चलती है, 53 की स्पीड से वो 9 बजे चलती है, अब इसकी आगे बादने अब एक घंटे में कितना चल जाएगी 53, इसमें से 53 माइनस करो तो 516, ठीक है, 516 जनली किया, डिविजिबल नहीं है किसी से, अब अगर मैं देखू 139, लेटिवे स्पीड 129 आ सकती है, या फिर 43 भी आ सकती है, तो 53 और 76 जोड़ दू तो 129, 13, देखा, तो 4 घंटे बाद दूसरे से मिलेगी, किसके 4 घंटे बाद बाद ले से मिलेगी, 9 और 4 होता, 13 यानि एक बज़े अगारी आपस में मिलेगी, अब आप कहेंगी सारी फटाफट आपने कैसे सोच लिया, कोशन रट के आते हो क्या, कत्ता ही नहीं, बिल्कुल नहीं, never, ever, बस चक्कर क्या है, भ चैसे सुबह, चैसे नौ मैंने पढ़ाई करी है, उसके बाद मैंने दस से दो पढ़ाई करी है, चैसे नो, दस से दो, साथ घंटे ही हो गए, आधा घंटा बीच में माल लो, आप खाने का, और फिर दिर घंटा, तो चार बज़े आपकी क्लास लेने तक मैं साड़े आठ घ घंटे पढ़ चुका हूं भाई, जबकि मुझे नहीं है जड़ोत मैं, तो आप लोग को आगे बढ़ाने के लिए पढ़ाई कर रहा हूं, तो जब मैं अभी तक साड़े आठ घंटे पढ़ चुका हूं, और मैं समझता हूं कि अभी शाम को आपकी क्लास लेने के बाद भी कम से कम देर दो घंटे पढ़ूँगा, तो जब मैं आठ से दस ग्यारा घंटे इस सिचुशन पढ़ रहा हूं, आपकी क्लास ले रहा हूं, शाम के राज के समय लेक्चर भी रिकॉर्ड कर लेता हूं, तो फिर आपको तो यार बहुत पढ़ना चाहिए भाई, एक बजए, एक बजए, साढ़े, साथ बजए, अच्छे टाइम से आप आंसर्स बता रहे हैं, अपने, अपने, तीन ट्रेन वाला कोशन है, तीन ट्रेन वाला कोशन मैं इस जगह मैं नहीं कर पाऊंगा, इस लिए मैं यहां लग रहा हूं, आ, 60 की स्पीड चलती है, मुंबई से दिल् माल लिया, दिल्ली दर माल लिया, MD, ठीक है, 6 बजए छोड़ती है, और 90 की स्पीड से अगेन मुंबई दिल्ली के लिए 9 बज़ती है, तो फर्स्ट आफ हॉल तो मैं क्या करूँ, मैं निकाल लू, पॉट्स और लॉट्टे को 60 और 90, 90 नहीं लिखेंगे, क्योंकि 30 से गाड़ियां आपस में मिलेगी, तीन गाड़ियां आपस में मिलेगी, और इधर है भया, दहली, और इधर से क्या चलती है, गाड़ी C चलती है, मुंबई के लिए 9 बज़े चूटती है, और 3 ट्रेन एक समय मिलती है, अब कितनी बज़े मिलती है, वो मुझे देखना तो 540 की speed चलती है ये 90 नब्बे तो 6 गंटे इसको लगते है इसका मतलब इसको भी 6 गंटे ही लगे होंगे इसको गर 6 गंटे लगे होंगे तो 6 गंटे में भाई कई मुंबई इसकी दूरी भी दे रखी होगी अगर ये 540 है अचा ये 1260 दे रखा है आप 720 किलोमेटर ये बच चली हो और दोनों जब 9-9 बजे चली हो मिली भी सेम टाइम पर तो इसका मतलब हुआ दोनों 6-6 गंटे ही चली है तो 6 गंटे चलना है 720 किलोमेटर एक घंटे में चलेगी 120 किलोमेटर प्रती गंटा और मैं आपको पता चुका हूँ कि इस तरह के प्रश्न परिक्षा में न अटना नहीं ठीक है आते ही नहीं है वो जाद अच्छी बात है अब अगर ऐसा को और कोशन आया तो मैं इसको जरूर से स्केप करूँगा यह कोशन तो बिलुकुल फ्री फंट क्या करने वाले हैं मैंने आपको इसका कंसेप समझा दिया था अले बड़ा हो जाले भाई चालेस और पचास मीटर दूरी पर हैं वो ना टकरा हैं इसलिए उनकी स्पीड चार और पांच नहीं होने चीए that's it क्योंकि टाइम बरावर है तो स्पीड का रेश्यों चार और पांच अगर हुआ तो टकरा जाएंगे और चार और पांच किलाओ कुछ भी हुआ तो कभी टकराएंगे तो मेरा सही अंसर वेसे तो क्या है फरस्ट भी सही है और उल्मोस्ट थर्ड के वारे में कहनी सकते हैं तो तो पांच और चार और पांच हो सकता है तो इसको तो हम कांट से कह सकते हैं ये तो बहुत थो एक अंपर बैस्ट रही है कि भी 4 और 5 किलाओwald दुन्य ये इसका अंसर आएगा, ठीक है? कैसे आएगा मैं भी आपको निकाल के बसा जता हूँ, जो कुछ अंसर मुझे रटा होता है, मैं आपको बसा जता हूँ तो distance बचा 5 और दोनों की relative speed हुई 8 गंटे तो 4 बजे के बाद हाँ 4 बजे के बाद इतने गंटे और अब इसको आप minute में convert आपको गंड़ा आता है तो मारा answer हो गया 4 गंटे 7 गंटे और 30 सकेंड तो देखो जो answer मुझे याद होता है लगातार practice करते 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 6 बजे 8 बजे से 11 बजे तक और 6 से 10 देखो 6 से 10 कितने हो गया भाई 6 से 10 हो गया 4 गंटा 8 से 11 हो गया 3 गंटा 4 और 3 का LCM अगर नहीं सोरी 1.5 गंटा है भाई 4 और 3.5 का LCM लेंगे तो आएका 28 14 भी ले सकते हैं पर फिलाल तो अपन 28 ले लेते हैं तो ये distance लिख ली 28 जो 4 गंटे में जाती है उसकी speed 7 है इसकी speed 8 है अब 6 बजे से 8 बे तक 2 गंटे या के लिए चलेगी तो 2 गंटे में 14 चल ली ना भाई तो distance बचा 14 लेटे बेस पूरी पंदरा 14 बटा 15 इंटू साट करेंगे तो 56 मिनिट आएगा 8 बजे के बाद 56 मिनिट और तो हमारा answer हो गया 8 चापन ठीक है भाई सब ये SSE में बहुत repeat होता है question 8 चापन वाला LCM लेना है LCM लेने की जो process है वो अपने को अल्रेडी अच्छे से आते हैं इसमें मैं आपकी कोई ज्यादा और विशेश मदद नहीं कर सकता ठीक है भाई 18 और 24 केलसियम लेंगे तो बहतर आजाएगा मन में ही लेंगे तो अब मुझे 22 और 32 केलसियम लेना है यह कर दो 288 और यह कर दो 288 और यह कर दो 288 यह सब ट्रेक्स मैं पढ़ा चुका हूँ मेरे recorded lectures आप देख सकते हैं तो 288 seconds अमेशा time calcium लेना होता है और शुरुवाती इस तन वाले question अलग आता है ठीक है पहली बार कितने समय बाद मिलेंगे भाई देखो पैरेमेटर 3, 726 दिया है एक ही बिंदू शुरू करके विफ्रीद दिशाओं में चलते हैं करमेशे इतने इतने से और कहीं पर अगर यह लिखा होता है कि शुरुवाती बिंदू पर मिलते हैं तो फिर हम LCM of time लेते हैं कहीं लिखा ही नहीं है कुल मिलाकर के distance कितना हो गया भाई distance हो गया 726 ठीक है यह distance मुझे सोड़ी और जगर की जुरत पढ़ेगी speed, time, and distance speed दोनों को प्लस करते हैं 108 होती है 108 को लिख सकते है 33 बटा 4 33 बटा 4 into x बटा 60 क्योंकि अपने option पढ़ लिए option minute में है बराबर 726 बटा 1000 1000 क्यों क्योंकि यह km पर r है तो यह r में लिख दिया और यह km लिख दिया यह 0 से 0 हो गया cancel और भाई किस से काट ले 11 से कटता है क्या भाई 11 से कटता ही हो गया चलो 3 से काटते हैं तो यह 2 बार कटेगा जो 11 बचा उसको काट देते हैं 48 हासिल लगा 48 और 452 तो हम क्या कर देंगे इसको 5.28 मिनिट्स ठीक है बई तो यह विशेश काम नहीं था ना इसमें मैंने को आपको नहीं तरकीप सिकाई यह तो अपने को लिख्य करना पड़ेगा लेकिन जब ऐसा कोशन आता है प्रॉपर कोशन हो गया और एक कोशन देख लेते हैं 488 यह तो भाई मालूमी आपको है ना APGP GP का कोशन है भाई 2 km पहले जिन चला फिर आदा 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 मैंने आपको BR की बहुत अला एक्जाम्पल बताया था पूरी जिंदगी बर में 4 km चलेगा कैसे यह नहीं चल सकता है अगला आंसर अगला कोशन भाई यह तो मन में करने वाला कोशन है मैंने आपको प्रैक्टिकल समझाया था कि पर्ले एक बर आप कोशन अबन प्रीज, राजेश और भुबंद्र के आपको यह आंसर याद थे जा 5.28 आंसर तेजी से दे पा रहे हो या आपने खुदने भी कैलकुलेट करे है सर मैं बहुत प्रैक्टिस करूंगा सर गॉड प्रामिस मेरे भाई गॉड में जी को बड़ा लिख ले हाँ भाई साब तो 50 की स्पीड से जाते हो उसको मारो गोली आपने यहां तक जब पढ़ लिया एवरेज के आता मैलेज को छोड़ो अब आपको क्या है आपको पढ़ना एक्चुली कितनी स्पीड से चल रहा है तो भी 60 की स्पीड से जा रहा है ठीक है साट की स्पीड से आपका जो मायलेज आएगा न वो 15 का स्पीड ने 12 आएगा अब आपको मायलेज 12 आगया 120 किलोमेटर जाना है 12 के साब से 10 लीटर आपको पैटरोल की ज़रोत पड़ेगी अपना अंसर आगया 10 लीटर और देख लेते हैं भई यह मैंने आपको पताया था मदिया से करने वाला कोशन होता है रवी 40 जिन में निशिद दूरी चलता है जब रोज 9 घंटे आराम करता है तो गवी तो वो ही रवी इस speed जो है वो double करेगा और आराम भी जो है वो double करेगा ठीक है तो speed double हो गया मतलब यहाँ speed एक थी एक से गुणा करने की जब अतनी है speed 2 हो गई 2 से गुणा करके थे 2 गुणा आराम मतलब 18 गंटे आराम करता तो रोग 6 गंटे ही चलेगा न और x दिन उसको लगेंगे तो यह 2 से 2 हो गया cancel यह कटेगा 6 से डाई बार और 40 का डाई गुणा होता है यह 60 तो इसको लगेंगे 60 दिन तो अरे 40 का डाई गुणा होता है 100 देड़ गुणा 60 होता है 100 बज गए 60 option में भी नहीं है option में होता तो मैं घ्लती करके हो जाती बही गलती अब इतनी speed से करना चा है 600 किलोमेटर चली है express train तो जो लोकल होगी वह 600 से कम चलेगी 307.5 किलोमेटर है अब आप कहें साब के एक से अधिक option ऐसे आ जाए जिसके अंदर train जो है 600 से कम चले तो बहुत अशी बात है यह तो बहुत बढ़िया चलो एक और कोशन देख लेते हैं आज हम आप कर देंगे इसको यह बही है ऐसा कोशन जो है अभी क्या आया है उसमें हाल IBPS कलाक मेंस में मैंने आज ही एक ऐसा question solve किया है ठीक ऐसा इसमें missile दे रखी है उसमें car दे रखी थी एक car की speed 60 थी एक car की speed 30 थी दोनों को जादिये कि दोनों 532 km दूर है और एक इदर जाती है एक इसे दोनों एक दूसरी की दूस चलती है अब आपको भाईसा भी यह बताना है कि मिलने मिलने से चार मिनिट पहले मिलने से चार मिनिट पहले वह आपस में कितना दूर होगी अरे बैसा मन में गड़ने वाला question था क्योंकि देखो यह 90 हो गया मैं आपको IBPS में स्क्राइब का बता रहा हूँ जो 2018 में हुआ था जो 2018 में हुआ ठीक है नभे मतलब क्या हो गया 1500 मीटर, 1500 किलोमेटर एक मिनिट में तो 4 मिनिट में हो गया 6 किलोमेटर इस 532 से तो मतलब भी नहीं था जैसे कि इस question में इस 354 मतलब नहीं है यह कितना है 18,000 यह कितना है 60,000 एक मिनिट पहले कितना दूर होंगे एक मिनिट पहले 60,000 एक गंटे में 60,000 होगा तो एक गंटे में 60,000 मील होगा तो एक मिनिट में हो जाएगा 1000 मील दूर ठीक है यह एक्जाम नेम दान लख ले ना, आईबी पीएस मेंस बोल रहो हो तो आईबी पीएस मेंस में ही आपको यह question मिलने वाला है ठीक है भाई small g क्यों नहीं मेरे भाई जब भगवान का नाम लिखते है ना तो उसको हमेशा first letter capital लिखते हैं क्योंकि God जो आप लिख रहे हो किसे नाम के sun पर लिख रहे हो ठीक है भगवान के लिए जब हम he or she लगाते है ना भगवान के लिए जब he or she लगाते है उसमें h और s भी आता है जान रखना कहीं ये लिखावा हो I prayed to him इसका मतलब है ये h बढ़ा क्यों है भगवान के लिए आ रहा है क्योंकि हम प्रात्ना तो किसी अधिकारी से भी कर सकते हैं collector से cm से pm से और हम प्रात्ना भगवान से भी कर सकते हैं तो ये h show करता है कि ये बगवान के लिए आ ठीक है अब हिंदी में कैसे पकड़ माता है राजेश बिल्कुल चिंता मत करो पटवार में क्या है मेरे भाई एक लिखा आ गया एक चर और दो चर पर आधरे समी करने वाले प्रशन उसमें सब आगा जैसे 10th वोड के अंदर होता है सब आते हैं exam के अंदर ठीक है और मेरे स लिक्कर के लिलो भाईया आएगा ठीक है जो सिलेबस दिरेखा उसके अलावा भी कोशन आएंगे और हर साल लोग आपती लागाते है यह नहीं है वो नहीं है तो हाई कोट से या फिर आटीए में जूंको जवाब मिलता है वो जवाब भाई यही होता है कि एक चर दो चरवले समी करने है आप कर लो तीन चरवल इनिटिंग यह बाद पकी है हाँ भाई साब चलो यह तो आप जानते ही हो यार दोनों समान दूरी पर है तो बेकूफ बनने वोला कोशन है ठीक है अब वो देखो होता क्या है कि आप अगर बाकी सारे के सारे कोशन सा अगर देखते हो तो जनरली क्या होता है किसी कोशन में आप 10 मिनिट पस्टे हो किसी कोशन में आप 15 सगिन पस्टे हो फिर आपको आडिया आयता है फिर आप कर लेते हो किसी question में आप 5 मिट पच ते हो फिर आपको idea आया ता है किस question में क्या है 15 मिट तो पर पच जाते हो answer निकाल लेते हो फिर दिमाग गूमता है कि बाई बताना क्या है तो ऐसे question आपको long life याद रहते हैं जो question में आप एक बार पच जाते हो ठीक है पांस अच्छे हो गया next अब देख लो एक एक मिट का अंतर रहा पहले एक मिट में अगले में तो दो चार चार आठ दस और यह ग्यारा मिनिट में पूरा का पूरा खंबा चड़ जाएगा बस यह धहन रखो हमेशा उपर वाला difference लेना होता है यही इसकी trick है ठीक है next अरे यारी question बार बार बड़े करने पड़ रहे है यह मेरे को दिक्कत आ रही है मैं एक बार पहले सारे के सारे question बड़े कर लेता हूँ देको पाइटो को रहा ज्याद करा है थे तीन चार पाँच पाँच बारा तेरा साथ चोईस पच्छेस आठ बंदर अतरा नो चालेश सिक्तालेश ग्यारा साथ एक सट बारा पैटेस सेथे सोला तरह सेथ पैसट बीश इक इस उन्तेस उन्चालेश असी और नवासी यह सारे के सारे अपने को याद होने ही चाहिए तीन चार पाँच पाँच बारा तेरा साथ चोईस पच्छेस अच्छा उल्टा बोल दूँ देखो मेरे साथ से यह आखरी कोशन है क्या मन भूरे वाला या और भी करें हमने अच्छा यह ऑप्शन से भी कर सकते थे हम चलो डेटा सफिशन्सी और डी आई तो क्या करनी है इसको मैं आज ही खतम कर दूँगा भाई बाई डी आई वी आई देख लेंगे बाब में करनी होगे तो उनको और बड़ा कर लेंगे अपन यह आगया बंदा वाला कोशन तीस मीटर उचा खंबा है पाँच मीटर चड़ता है और एक मीटर फिसलता है तो यह पाँच और यह चार और फिर पाँच जोड़े तो नो पाँच चार नो तेरा सतरा एककेस पचेस उनतेस और तैंतेस तैंतेस नहीं चड़ सकता असंभव है तो वापिस फिसल के आएगा अटाइस पर ठीक है अब देखो दो चड़ना है और पाँच की स्पीड है भ बटा पाँच है नहीं तो हम कोशन क्यों पड़े अमारा हंतर आगया साथ सही बटा पाँच नेक्स्ट साथ सेंटीमेटर लंबा खंबा है इसका अगला कोशन आपने गोंगे वाला अब देखा होगा इस नेल मैंने आपको इस नेल मेल भी बताया था तो लो भाई यह क्या है नॉ हाँ यह भी आपको वाइस और यह वीडियो साथ देख रहा होगा कई बार नेक्टिवर कनेक्शन एरर आ जाती है तो इसलिए प्रॉब्लम हो गई थी हाँ देखो अब क्या है कि जो मैं लास्ट अंसर देखा था ना वो पांस सई रास सई दो बटा पांस देखा था इसलिए मैं बाकी सब कोशन पर आपस आए था हूँ मैंना आपको समझा भी चा बटा नौ दिख गया तो मैं एक असा ऑप्शन पकड़ू इसमें चा बटा नौ दिख रहा हूँ यह तो फिर वही है पांच बारा तेरा जो बफर में चूट गया वापिस करा रहा हूँ आठ पंदा स कर रहा हूँ मीटिंग वाले कॉशन में खास बात यह है कि इसके लिट्रिक पहले भी नहीं थी और इसके लिट्रिक अभी भी नहीं होगी जितना अब इसको mentally करेंगे उतना अच्छा होगा एक मैं आपको बताएता हूँ कि भी प्रतेक सवा 4 गंडे बाद मीटिंग होती है और 45 मिट पहले ही मीटिंग छूटी है ठीक है तो अब अगली मीटिंग 2 बजे होगी तो पहले 2 बजे मीटिंग होगी सवा 4 गंडे पीछे जाओ 4 गंडे पीछे जाओ 10 बज जाएंगे 15 मिट और पीछे जाओ तो पौने 10 बजेंगे पौने 10 बजे मीटिंग होई है और मुझे टाइम पूछा पौने 10 बजे के 45 मिनट बाद में पौने 10 बजे में 5 गंटा जोड़तो साड़े 10 बजे तो अभी exact टाइम हुआ है साड एक बार दिया होता है दूसरा दो दो बार अक्सेलिंट वाला कोशन अभी तक परिक्षा में नहीं आया है और इसमें अपन सीजी स्पीड निकालते है पौट्स और डॉट्स है इस स्पीड कितनी होई है 3x और 4x है ना तो एक बार लेखा 4x और एक बार लेखा 3x अपौन तो गाड़ी की स्पीड तो मुझे मालूम पड़ गई 20 km है ठीक है और शुरू में चलती है एक घंटा तो देखो अब एक घंटा अगर चलती है तो एक घंटे में तो 20 km चल ली भाई उसके बाद उसका यहाँ पर एक्सेलेंट हो गया जब एक्सेलेंट हुआ तो 3.5 घंट गंटे जेरी होती तो 90 km होता है तो 3.5 घंटे में 180 km होता है तो 180 km और आगे भी चली होगी तो 20 और 180 200 km तो यह अगें वापी की कोई ट्रिक वाली बात नहीं है इसमें पहले ही का अप्रोच होगे मन में करने की कोशेश करो क्योंकि आप में आत्मशाद आ चुका है और पॉ गटने को 30 में रुकती है दो घंटे जरी से पहुंचती है और एक घंटा कुल मिला के एक घंटे का अंतर हुआ बराबर हो गया 80 भाई यह 20 कर जायागा चार बार तो x की वेल्यू 4 आ जाएगी और 5 x की वेल्यू 20 आ जाएगी तो अगें अपने स्पीड आ गई 20 km प्रती ग कर दे दो बटा तीन कर दे तो 2a upon 3 और b double कर दे तो 2b that is equal to 12 speed आ जाएगी भाई linear equation है अपर आरांग से मन में solve कर सकते हैं हां मन में 3 कर सकते हैं अब क्या होगा बच्छा 12 कहां से आया तो 60 बटा 5 गंटे करा तो भाई 12 आ गया ठीक है अब मैं इसको आप्शन से करने की कुश बारा क्यों impossible है क्योंकि बारा कर दोनों मिलकर क्योंगे तो अकेला एक कैसे बारा हो सकता तो दस भी कड़ गया अब या तो 6 या फिर 4 तो पहले 6 को ट्राय करते हैं यह 6 हुआ तो यह 4 हुआ देखो 6 को यहां रखते हैं 6 का 2 बटा 3 हुआ 4 और यहां 4 रखेंगे तो 4 दुन के अंदर तो अब हम क्या करें कोई बात नहीं हमने नहीं तरकीब निकाल ली हम इसको अप्शन से करने की कौशिश करेंगे देखो क्वाटरी एक्वेशन तो क्या हमेशा ही ऑप्शन से करने है बात क्वाटरी की नहीं हो रही है बात लीनियर की हो रही है लीनियर तो हम गंटे 80, दूसरे गंटे 80, 80, 180 और पॉना गंटा 20, 180 किलोमेटर तो अनना चल चुकी है, 180 चल चुकी है और दूरी 350 बता रहा तो 170 अनना को और चलना है, जानना के सवाद 2 गंटे बीच चुक है, यह इसके बाद स्पीड के अब यह साठ कर देती है, साठ की स्पीड कर देगी पाँच गंटे और पाँच मिनिट, घड़ी वाला समय बताना है, तो घड़ी वाला समय देखे लो भई, पाँच बीस पर चले थे, पाँच गंटे पाँच मिनिट जोड लो, तो तो दस घड हो दस बच करके 25 मिनिट, कुछ घढभड कर रहा हूं क्या बख, 5 20 पर चली, च से चली 80, 60, 116, 116, 117 गल मुटा ज़ब दूरी बची 117 का मतलब वह दो घंटे 50 बाचास दो घंटे 15 बाच गंटे और 5 मिनिट पाच गंटे और 5 मुनिट दस घंटे दस घंटे और 25 मिनिट होंगे घडी में ठीक है कुछ गलती कर रहा हूं तो मुझे बता जेना 558 में, मैं व है किनन अनव दीज क्यों आ रहा यार ठीक है डाउट क्लियर और नट क्लियर इजी और तफ इजी चलो दस पच्चिस है सही है और कोई डाउट हो तो पूछ लो बसकुर समाप्ती पल आ गए है अब जाने को है सार्थ सक 4 गंटे 35 में मेरा सन दौर पूरी करता है 10 किलो मिटर की दौर फिर 20 किलो मिटर की दौर यह मैं लिख लेता हूँ यह 10 किलो मिटर की दौर यह 20 किलो मिटर की दौर पहले और 6 दौर कर पूरी करता है अच्छा पहले दौरता है फिर साइगल फिर दौरता है पहले मों दस बटा 6 करेंगे तो 5 बटा 3 आ जाएगा, दूसरे में उसकी स्पीड 16 है, ठीक है, 20 बटा 16 करेंगे तो 5 बटा 4 आ जाएगा, और अन्तिम दोड में सार्थकी कती पहले वाली से आधी है, पहले वाली से आधी कती है, पहले कितनी गती थी? 6 थी, 6 का आधा कितना होता है? 3, अब मुझे मालूम पड़ गए कि कुल मिलाकर भाई को लगते हैं चार गंटे और 35 मिनिट में इसका काम करता हूँ मैं इन सब को मिनिट में बदल लेता हूँ देखो 4 गंटे के 240 और 275 मिनिट ये हो गए ठीक है भाई 255 इसको 60 से गुणा कर दूँ तो 20 इन टू 5 100 मिनिट ये हो गए इसको 60 से गुणा करो तो 75 मिनिट ये हो गए कुल मिलाकर भाई के पास में 100 मिनिट और है और 100 बटा 60 अगर मैं इसको कर दूँगा हित्ते की स्पीड से जाएगा तो भाई इसको 5 किलो मेटर और चलना पड़ेगा पर इन सब को जोड़ दो तो आजाएगा 35 किलो मेटर तो कुझे को कई बार हम क्या करते है जब में को लग रहा है कि यार पहले तो साला इसको फ्रेक्शन बटा 60 करो फिर फ्रेक्शन बटा 60 करो तो हमने बेसिकली LCM साट ले लिया और तो क्या करा साट कहां से लिया भाई दिमाग में साट है एक गंडे में साट मिनिट होते है पूरा का पूरा कोशन मिनिट पे कनवर्ट होने से काम असान हो गया और पांच किलो मेटर एक्स्टर चले का वो बात सही है पर कुल दूरी उसकी 30 किलो मेटर होगी यह ट्रिक बताई थी कि स्पीड लिखना बंद कर दो स्टॉप राइटिंग स्पीड ठीक है भाई चलो सबको सही चल रहा है मन भोरे साथ बज़े जाता है नौ की स्पीड से कुछ दे चलने के बाद सागिल खराब होगी पंचर होगी होगी 35 मिट अराम करता है साड़े दिन की स्पीड से आगे नहीं जाकर वापस आयाता तो एक बार स्पीड हुई 9 एक बार स्पीड हुई 3 नौ और साड़े 3 का अंतर होता है साड़े 5 यह साड़े 5 इस और लिख रहे है किुझा किसी से पूरा नहीं कट रहा है और dots नहीं dots नहीं इसमें difference of टाम नहीं दिया है में, तो 2 x 9 x 3, और दोनों का total 12, ठीक है, यह होगा इसकी average speed, अब 7 बज़े चला और 1 बज़े वापिस आ गया, 6 गंटे इसको लगे नहीं, इसको लगे है, 6 गंटे में 35 मिलेट कम, देखो 6 गंटे में किते मिलेट होता है, 350, उसमें से 55 खटा हो तो 325, तो यह 325 बटा 60, और यह इसकी total journey है, तो मैं इसको double distance लग देता हूँ, यह होगा, हाँ, बेको ठीक है भई, यह point से point कटेगा, इसके आगे calculation आपको करनी आती, 25 से कार दो इसको 5 बार, 25 से कार दो इसको, 1, 2, 3, 4, 5, 5, 3, 3, 3, 3 बार कार दो, 5 यहाँ बचाता, आप 5 से कर जाएगा, 7 बार, और न आप कुछ नहीं कटेगा, बई, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 3, 3 हासिल लगा, 1, 26 और 1, 27, इसमें 2 का भाग जेते हैं, 136.5 आएगा, 0 लग जाएगा, तो इससे मिलता जुलता को option होगा, 13.65 किलो मेटर, तो अब देखो, चैसे कल एक लड़गी ने पूछा था कि सरक कब pots रोट लगता ह और कब average speed लगती है, तो इस तो question पर depend करता है, अब अगर मुझे total time नहीं दिया होता, difference of time दिया होता, तो मैं क्या करता है, reports और dots लगा देता है, ठीक है, आती दोनों से distance ही है, बई, आखरी question होगा, शायद ही है, हाँ, आखरी है बई, चला ये किते की spiritual है, तो मैं काम करता हूँ, मैं मेरे मन से एक distance मानने का हूँ, ठीक है, एक ऐसी distance मानता हूँ, जिसमें 3 का भाग जाता हो, क्योंकि मुझे एक तिया ही, एक तिया ही करना है, 2 का भाग जाता हो, कि मुझे half-half करना है, 3 और 2 का LCM होगा, 6, अब मुझे क्या है इन सब speed से भी कटना चाहिए भागा, तो 8, 9, 10 और 6 का LCM, 8 और 10 का LCM 40 होता है, 9 और 6 का 18 होता है, 18 और 40 का अगर मैं LCM लोंगा, 18, 80, 120, 38 और 40 बोल रहा हूँ ना हम आपको, 360 किलोमेटर आ जाएगा भागा, तो मैंने क्या करा है, मैंने distance 360 किलोमेटर अजिम कर ली, ठीक है, वो LCM आप जल्दी से लेना सीख जाओगे, मैंने LCM SCF चर्टर भी पढ़ा है, उसके basic concept भी पढ़ा है, मन में करना बता है, जो बच्चे क्लास में पढ़ चुकोंगो तो tips पर हो चुका है, 40 और 18 का LCM, 40 काटेंगे, 20, हाँ भाई, 360 आगा, मैंने distance 360 मन ली, आप देखो बला, फिर 9 का divide नहीं जा रहा है, तो मुझे total distance ही 360, 360, 360 मनने चीए, ठीक है, 360, 360 और 360, भी 360 जाओँगा, 10 की speed से 36 घंटे लगेंगे, 9 की speed से 40 घंटे लगेंगे, 8 की speed से 45 घंटे लगेंगे, यह हो गया, कुल मन लाकर 121 घंटे तो एक बार लग रहे है, और, और अगर 360 का, 360 मतलब मैं टोटल distance मानना पड़ा, 1080, 1080 का बता होता है, यह 540, और यह 540, फिर 1080 हो गया, यह जाओँ मैं 10 की speed से, चाओँगा, 8 की speed से जाओँगा, तो भाग जाता है कि यार, 40, 45, तो कुल मन लाकर के लगेंगे मुझे, 45 क्यों यार, 45 नहीं आएगा, इससे दाइम ज्याद टाइम बढ़ना चीए, 45, 60 गंटे लगने चीए, वापे चेक करते हैं, 45, 60, 60, 60 गंटे लगेंगे, तो यह हो गया, 121.5 गंटे, तो आधे गंटे का अंतर आता है, तो दूरी 1080 है, देख लेते कोशन में कितने गंटे का अंतर लिखा है, और मज़े की बात है कि कोशन में भ मुझे एक ऐसा ही नंबर तलाशना था, जिसमें क्या हो, 10 का, 9 का, 8 का, 10 का, 8 का भाग चला जाए, तो कुल मिला के 8, 9 और 10 का भाग जाना चीए, अब आप देख रहे हो, 10 का भाग तो सारे option में जाता है, और 9 का भाग के लिए चेक करते हैं, नंबर of, some of digits इसका 7 आ रहा है नहीं होगा, इसका 4 आ रहा है नहीं होगा, इसका 7 आ रहा है नहीं होगा, तो एक ही बचला है, तो तुक्का खेलना होता है, तो तुक्का भी इसी पर खेलते हैं, तो देखो भई 570 तक, पिछले 3 सेशन में, मतलब 15 सेशन, बनी शेर्मा बोल रहे है, 30 किलो मीटर, क्या है 30 इस किलोवर्ट का, अच्छा ठीक है बही, मैरा खाल, हाँ बही, कौन सा सेशन चल रहा है बही इसकाज, अठारवा सेशन चल रहा है, तो पंदरा सेशन तो बही पहले लिए, और तीन सेशन अभी लिए, और आप देखेंगे पंदरा सेशन डेट दो दो घंटे के थे, ये ती सेशन एक सवा एक सवा गिंटे के से, तो मोटे तोर पर पर पैचिस घंटे की पर आएक तरफ और इन चार घंटे की परढ़ाई एक तरफ, ये वरिकोल बराबर हो गया, मतलब सवा च्छे गुने स्पीट से प्ढ़रे हम, सवा च्छे क्या है कि 360 का मुझे मुझे 360 तब चीह था जब इंडिज्वल डिस्टेंस 360 हो तो टोटल एक से एक जगा चाहिए असी मानना चीह था कोई बात नहीं हो जाती है इसी गलती है हाँ भई 500 तर तक करा दिये हैं आगी D.I.D.S. में कराने में इंट्रेस्टेड नहीं हूँ रीजन ये वैसी मन में करते हैं D.S. जो बच्चे हैं मेरे से पढ़ते हैं वो तो और ये सारे के सारे कोशन भाई बिना लिखे होंगे ही नहीं बिना लिखे नहीं होंगे लिखने ही पढ़ेंगे, जितनी मेंटे क्योंशन करते हैं में से बाकी लिखने बच्चे हैं आपकी वाई रिखने पढ़ने लिखे। थो आपके कमेंट्स में मुझे कहें तो मैं वडस्पढऊगा आपको D.I.D.S. और नहीं काउगे तो नहीं बढ़हँगा झाल झाल तो यह बोल रहा है कि अच्छा बोलर ट्रेन मन बन का मतला बहुत तेजी से पढ़ाया क्लियर सर नो डाउट नो डाउट अभीनाश नो डाउट मनीश बोल रहें ने डी आए पढ़ाओ सर अमन प्रीस बोल रहें वह बरी तुन्हें होंबग की नहीं नहीं पुराना वारा ही दिखा दे, जो सिंपल सिस्टम से कराऊ ना, पंदर लेक्शर्स में, वन बावन आसान तरही से करने से स्टैब बाई स्टैब, फैसे ही लेया, चल, बानी तेरी बात, आधा फटा वट, तेको इंडी जोली बढ़ा दूगा, यार ये राजेश ट्वीट जिसकी इच्छा है ना, वो कर रहा है, आपने एक बार कह दिया, आ बिलता रहा है, मैं सबसे आगे रहा हूं लेने में, इसका नाम जीवन नहीं है, लोगों को देना भी सीखो, आट ओफ गिविंग, किसी के लिए कुछ करना सीखो, ठीक है, सब लेने में लगे वे हैं, हाँ बई, हाँ बिलकुल आजा मनीश, मैं वेट कर रहा हूं, most welcome, मिता example, यह question क्यों छोड़ा दिये, क्योंकि तरीका वो यह जो पहले बताया, नहा तरीका तो हही नहीं न, और कोई approach होती ही नहीं है, तो ds तो वैसी बन-बन में करते हैं, पूनम बिलकुल करते हैं, CBI का छापा, छापा में भई, CH के आगे क्या है, एक ह और लगा, यह क्या चापा हो गया, छापा, छापा के लिए CWH आएगा, जो चिर मुझे कल तो आपका ट्वीट नहीं दिखा था, मैं यह नहीं करहा हूँ, आपने नहीं किया था, मुझे कल नहीं दिखा था, शाषवाद के ट्वीट मुझे दिखते रहते हैं, पूनम भी रोज, पूनम तो बेन नागा, हमेशा, आल्वेज, बेना किसी के अपके, हमेशा ट्वीट करती है, हमेशा सारे के सारे वीडियो सेयर करती है, पूनम और सुरेश पिलानिया, इनको तो विशेश विशेश धन्यवाद है, पांच शिरा सब्स्राइबर्स करने के लिए, अरे मनीश तो मैंने कब का, मैं तो मैं तो करूं, बहुत अच्छे ले लगे हो, भाई आप लेकिने भी होंबग जरूर दिखाने आना, राजेश भी डेली ट्वीट करते हैं, बिलकुल, राजेश 100% डेली ट्वीट करते हैं, राजेश को बिलकुल नौकरी की भूख सी है, और जिसको नौकरी की भूख होगी न, वो नौकरी लग भी जाएगा, चलो भाई, टाटा गुडबाई, जय हिंद, जय भारत, होंबग पूरा पूरा कर लेना, सारे के सारे कोशन्स वापस कर लेना, और जब हो जाएं, तो हर 7-8 दिन में पूरे चप्टरा का रिविजन करो, मन में करो, एक चप्टर तो आपका कम से कम पका हो जाएगा, टाटा